Hello everyone, welcome to my channel Hindi tarot deck triple two. मैं हूं पल्लवी। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक कलेक्टिव रीडिंग और आज इस रीडिंग का टॉपिक है कि आपके पार्टनर की लाइफ में इस वक्त में क्या हो रहा है, ये चीज़ें आज हम देखेंगे। साथ ही में ये भी देखेंगे कि इस वक्त वो आपको लेकर क्या फील कर रहे हैं, ठीक है। तो गाइस, general reading है, कलेक्टिव रीडिंग है, तो आपसे हंड्रेड परसेंट रेजोनेट करे ऐसा पॉसिबल नहीं है। टाइमलेस रीडिंग होगी, जब भी आपके सामने आएगी आपके लिए तभी से एप्लीकेबल हो जाएगी। मैरिड और अनमैरिड कोई भी पर्सन ये रीडिंग देख सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और चेक करते हैं पहले जल्दी से आपके पर्सन की क्या current feelings हैं आपको लेकर, आप लोगों के बीच में जो भी रिश्ता है उसको लेकर। गाइड कीजिए यूनिवर्स, बताइए क्या करंट एनर्जीज है मेरे व्यूअर्स के पर्सन के इस वक्त में उनको लेकर। हीलर ऑफ द एजेस, दो कार्ड्स गिरे, काफ़ी कार्ड्स गिर गए। Man holding a coin, magician and the mirror, patience. एक कार्ड और देखते हैं। गाइड कीजिए यूनिवर्स, बताइए क्या करंट एनर्जीज है मेरे व्यूअर्स के पर्सन के इस वक्त में उनको लेकर। गॉडेस ऑफ द मून। देखिए गाइस, सबसे पहली चीज़ तो मुझे यहाँ पे ये दिखाई दे रही है कि आपके पर्सन की हेल्थ बिल्कुल ठीक नहीं है। With this the healer of the ages card, चाहे तो वो हेल्थ फिजिकली हो या इंटरनली हो, वो काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब मुझे दिखाई दे रहे हैं। अपने आप को ना हील करने की कोशिश कर रहे हैं, दर्द से निकालने की कोशिश कर रहे हैं। वो किसी बात को लेकर ज़्यादा परेशान दिखाई दे रहे हैं। इसको हम क्लैरिफाई करेंगे, लेकिन अभी जो सिनेरियो मुझे दिखाई दे रहा है कि वो काफ़ी ज़्यादा हेल्थ इश्यूज़ फेस कर रहे हैं, चाहे वो मेंटली बहुत डिस्टर्ब रह रहे हों, चाहे उन्हें कोई हेल्थ इश्यूज़, कोई मेजर इशू चल रहा हो और उससे अपने आप को हील करने की कोशिश कर रहे हैं। आपके पार्टनर इस वक्त में ना काफ़ी ज़्यादा मैजिक्स पे बिलीव कर रहे हैं कि मिरेकल्स होते हैं, चीज़ें सही होंगी, लेकिन उसके लिए इन्हें पॉजिटिव रहना होगा। इन बातों पर बिलीव करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। बहुत पेशेंसली ये चीज़ें कर रहे हैं, यानी कि इन्हें किसी चीज़ का बहुत इंतज़ार है कि ये बहुत पेशेंस बना रहे हैं उस चीज़ के लिए कि मैजिक होगा, इनकी चीज़ें सही होंगी, ये दर्द से भी निकलेंगे, ये हील होंगे, इस तरह से। यानी कि ये अपने आप को पॉजिटिव रखने की कोशिश भी कर रहे हैं और ये मिरर का मैजिक का भी वेट कर रहे हैं। आपके पार्टनर की ना इंट्यूशंस इस टाइम पे इन्हें ये बोल रही है कि चीज़ें सही हो जाएंगी, लेकिन उसके लिए मुझे थोड़ा वक्त देना होगा या मुझे थोड़ा इंतज़ार करना होगा। इनकी इंट्यूशन इन्हें ऐसा बोल रही है, इंट्यूशंस इन्हें ये समझा रही है कि सब चीज़ें सही हो जाएंगी, लेकिन तुम्हें पेशेंस तो करना ही होगा और अपने इंट्यूशंस के अकॉर्डिंग ही ये पेशेंस बनाए हुए हैं। वेट ये कर रहे हैं, इसको भी हम क्लैरिफाई करेंगे कि किसका वेट कर रहे हैं, बट ये अपने आप को एक वेटिंग मोड पर डाले हुए बैठे हैं, ये चीज़ें मुझे दिखाई दे रही हैं।
मैन होल्डिंग अ कॉइन मुझे ये बताता है कि कहीं ना कहीं ना ये अपनी मनी यानी कि अपने फाइनेंसेस को लेकर भी ज़्यादा कॉन्शियस हो रहे हैं। ये अपने आप को काफ़ी कुछ ऊंचा उठाना चाहते हैं, ग्रोथ करना चाहते हैं, ठीक है, मतलब अपने कुछ पैसा कमाना चाहते हैं, ये चीज़ें दिखाई दे रही हैं। पैसे को लेकर, फाइनेंसेस को लेकर या तो इन्हें कोई परेशानी चल रही है, इसीलिए ये फाइनेंसेस को लेकर बहुत ज़्यादा कॉन्शियस होते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। पूरा फोकस ये अपना पैसों पे लगाए हुए हैं, चाहे अपने आप को दर्द से निकालने के लिए, अपना माइंड डाइवर्ट करने के लिए हो, या इनका इस टाइम पे कोई सपना हो, कोई एम हो, यहाँ पे ये भी चांसेस हैं, ठीक है। क्लैरिफाई करते हैं, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए, हीलर ऑफ एजेस को क्लैरिफाई कीजिए, हीलर ऑफ द एजेस को क्लैरिफाई कीजिए, किस वजह से ये अपने आप को हील कर रहे हैं, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए। पार्टिसिपेशन, देखिए गाइस, ये पार्टिसिपेशन का जो कार्ड होता है वो बेसिकली फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड होता है, मैरिज का कार्ड होता है। अगर आप अपने पर्सन से ऑलरेडी मैरिड हैं तो बेसिकली ना ये उस मैरिज में जो इन्हें दर्द मिला है, जिसे ये फील कर रहे हैं कि मेरी मैरिज जो है, मेरी मैरिज लाइफ जो है वो सक्सेसफुल नहीं रही है, उन बातों से, उन बातों से जिनसे ये हर्ट हुए हुए हैं ना, उसकी वजह से अपने आप को हील कर रहे हैं। और अगर आप लोग कमिटमेंट चाहते थे और आप लोगों का ये कमिटमेंट पूरा नहीं हुआ, आपके पार्टनर को किसी और को कमिटमेंट देना पड़ा, तो ये उस मैरिज में ना अपने आप को हील करते हुए दिखाई दे रहे हैं। यानी कि ये उस मैरिज से बिल्कुल भी खुश नहीं है, इसीलिए अपने आप को हील कर रहे हैं। उसके अलग अगर आप अपने पर्सन से एक कमिटमेंट चाहते थे और आपको कमिटमेंट नहीं मिला, तो बेसिकली आपके पर्सन ना अपने उस सपने को पूरा नहीं कर पाए, उस मैरिज में नहीं आ पाए, आपके साथ एक शादी में नहीं आ पाए ना, तो ये उस वजह से काफ़ी ज़्यादा हर्ट हुए हुए हैं, उस वजह से इनका दिल काफ़ी दर्द में है, तो ये अपने आप को हील कर रहे हैं। तो ओवरऑल ये जो हील कर रहे हैं ये बेसिकली कमिटमेंट को लेकर, मैरिज को लेकर, जो भी अभी तक इन्हें दर्द मिला है ना, उन बातों से अपने आप को हील करने की कोशिश कर रहे हैं। ये चीज़ें मुझे दिखाई दे रही हैं। मैन होल्डिंग अ कॉइन को क्लैरिफाई कीजिए, यूनिवर्स बताइए। मैन होल्डिंग अ कॉइन को क्लैरिफाई कीजिए और बताइए। अंडरस्टैंडिंग, इन्हें बेसिकली ये समझ में आ रहा है इस वक्त में कि आ, पैसा मेरे लिए ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, मेरी खुद की ग्रोथ, मेरा खुद का कैरियर, ये इस समय पे मेरे लिए प्रायोरिटी होना चाहिए। ये इन चीज़ों को समझ रहे हैं और इसी वजह से ना ये अपने आप को पैसों में ज़्यादा लगा रहे हैं, उस पर फोकस ज़्यादा कर रहे हैं। कहीं ना कहीं आपके पर्सन अपने आप को स्टक महसूस कर रहे हैं। ये ये जानते हैं, ये चीज़ें समझ रहे हैं कि जो भी मेरी सिचुएशन चल रही है ना, उसमें मैं पूरी तरह से स्टक हूँ।
और उस स्टक में एनर्जी से बचने के लिए, उससे अपना माइंड डाइवर्ट करने के लिए ना अपना, अपने आप को ना ये पैसों की तरफ, अपने आप को फाइनेंसेस की तरफ, अपने आप को एक ग्रोथ की तरफ बढ़ा रहे हैं। ये चीज़ें दिखाई दे रही हैं। यानी कि ओवरऑल इससे यही पता चलता है कि आपके पार्टनर ना अपना फोकस रिलेशनशिप से हटाकर कैरियर पे लगाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि इन्हें ये लग रहा है कि मैं इस समय पे जहाँ जिस भी सिचुएशन में हूँ ना, रिलेशनशिप के मामले में मैं पूरी तरह से स्टक हो चुका हूँ या हो चुकी हूँ, ऐसा ये मान रहे हैं। ठीक है, मैजिशियन एंड द मिरर को क्लैरिफाई कीजिए यूनिवर्स से बताइए। वी आर द वर्ल्ड. देखिए गाइस, ये पॉजिटिव हो रहे हैं ओवरऑल चीज़ों में, क्योंकि ये जो कार्ड होता है ये होता है टेन ऑफ पेंटिकल्स का। टेन ऑफ पेंटिकल्स यानी कि आपके पास सब चीज़ें हैं, आपके पास एक अच्छा रिलेशनशिप है, एक अच्छी फैमिली है, आप, आप वेल्थ वाइज बहुत स्ट्रांग हो, आप इमोशनली और फाइनेंशियली बैलेंस्ड हो। तो ये ओवरऑल जो मैनिफेस्ट कर रहे हैं ना, ये सब चीज़ों को कुल मिलाकर कर रहे हैं। ये एक अपना अच्छा फ्यूचर अपने आप से मैनिफेस्ट कर रहे हैं, एक हैप्पी फैमिली जो है ना वो चीज़ें मैनिफेस्ट कर रहे हैं। उसके मामले में ये काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव हो रहे हैं। तो ओवरऑल ये सब चीज़ों को मिलाकर अपनी एक दुनिया बनाना चाहते हैं, एक अपनी दुनिया क्रिएट करना चाहते हैं, ये चीज़ें दिख रही हैं। ठीक है, पेशेंस को क्लैरिफाई कीजिए यूनिवर्स से बताइए पेशेंस का कार्ड यहाँ पे क्यों आया है, किसका इंतज़ार कर रहे हैं, किसको ये बहुत पेशेंसली वेट कर रहे हैं, गाइड कीजिए यूनिवर्स बताइए। सप्रेशन ये होता है guys basically ten of wands का कार्ड। ये बेसिकली ना ये चीज़ें समझ रहे हैं कि आप लोगों का जो रिश्ता है, जो रिलेशनशिप है ना, वो पूरी तरह से उसका जो भी भार है, जो भी बर्डन है, वो मेरे कंधों पे है। और ये, ये सब चीज़ों का पेशेंस बनाए बैठे हैं कि कभी ना कभी ये जो सर पे मेरे बोझ है, ये जो भार है ना, ये कभी तो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी उतरेगी। ये चीज़ों का ये पेशेंस बनाए बैठे हैं। ओवरऑल ये ना ये समझ रहे हैं कि ये मेरी लाइफ का एक बहुत बड़ा स्ट्रगल है जो कभी ना कभी तो ख़त्म होगा। समय के साथ ये स्ट्रगल भी ख़त्म हो जाएगा, समय के साथ ये बर्डन, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी भी ख़त्म हो जाएगी। ये चीज़ें दिख रही हैं इनकी। ठीक है, तो ये बेसिकली पेशेंस बना रहे हैं अपने ये जो भी इनके स्ट्रगल्स हैं इनके ख़त्म होने के लिए, ये चीज़ें दिख रही हैं। ठीक है, गॉडेस ऑफ द मून को क्लैरिफाई कीजिए, यूनिवर्स से बताइए गॉडेस ऑफ द मून को क्लैरिफाई कीजिए। गिल्ट, देखिए बेसिकली गाइस आपके पर्सन की ना इंट्यूशन इन्हें बोल रही है कि इन्होंने पास्ट में कोई बड़ा अपराध करा है। गिल्ट यानी कि अपराध करा है, इन्हें ये चीज़ें इंट्यूशनली समझ में आ रही हैं। इसी वजह से ना ये कुछ कर नहीं पा रहे हैं, अपने आप को इस गिल्ट से निकालने के लिए ना ये पॉजिटिव रहने की कोशिश कर रहे हैं, अपने आप को गिल्ट से निकालने के लिए अपने आप को हील करने की कोशिश कर रहे हैं, ये चीज़ें दिखाई दे रही हैं। और बेसिकली ये जो गिल्ट इन्हें फील हो रहा है ना, ये इनकी इंट्यूशन इन्हें बोल रही है, इनकी अंतरात्मा इन्हें झंझोर रही है कि तुमने अपराध करा है, किसी का दिल दुखाया है, किसी को कमिटमेंट दिया और उसको पूरा नहीं करा, ये तुमने एक अपराध करा है। किसी को कमिटमेंट का वादा करके तुमने उसको छोड़ा, उसको बीच मझधार में छोड़ा, ये तुमने एक अपराध करा है। ये चीज़ें ना इनके अंतरात्मा इन्हें बोल रही है, इन्हें झंझोर रही है, इसीलिए ये बहुत बर्डन फील कर रहे हैं जो इन्हें परेशान कर रहा है चीज़ों को लेकर। और इसीलिए ना ये इस गिल्ट से निकलने के लिए ना अपना फोकस पूरी तरह से डाइवर्ट कर रहे हैं, चीज़ों को समझ रहे हैं, अपना फोकस डाइवर्ट करके अपने आप को इस गिल्ट से निकालने की कोशिश कर रहे हैं, पॉजिटिव रहने की कोशिश कर रहे हैं और ओवरऑल एक सपना बुन रहे हैं कि चीज़ें मेरी सही हो जाएंगी, स्ट्रगल भी ख़त्म हो जाएगा और मैं पॉजिटिव रहूँगा या रहूँगी तो ओवरऑल सारी सिचुएशन ठीक हो जाएगी। ये ऐसा इस वक्त में सोच रहे हैं, ठीक है। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या चल रहा है मेरे व्यूअर्स के पर्सन की लाइफ में, क्या हो रहा है इनकी लाइफ में। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए, गाइड कीजिए यूनिवर्स बताइए। देखिए ten of wands, ten of wands. मुझे यहाँ पे आप लोगों के लिए नंबर टेन यानी कि अक्टूबर मंथ बहुत इंपॉर्टेंट दिखाई दे रहा है, जो किसी ना किसी तरह से आपसे रिलेट कर सकता है, ठीक है। पेज ऑफ पेंटिकल्स, गाइड कीजिए यूनिवर्स बताइए। आपके पर्सन और आपके बीच में एज गैप हो सकता है गाइस, ठीक है, चाहे आप छोटे हो वो छोटे हो, डजेंट मैटर, या आपके पर्सन थोड़ा मैच्योरिटी लेवल पे कम हो सकते हैं, स्पेशली पास्ट में। यहाँ पे अगेन टेन नंबर आया है यानी कि अक्टूबर मंथ, जो किसी ना किसी तरह से आपसे रिलेट कर सकता है। फिर से देखते हैं, गाइड कीजिए यूनिवर्स बताइए। स्टार, गाइड कीजिए यूनिवर्स बताइए। फोर ऑफ पेंटिकल्स, गाइड कीजिए यूनिवर्स बताइए। द मैजिशियन, काफ़ी सिमिलर कार्ड्स आए हैं। द मैजिशियन का कार्ड मैंने आपको वहाँ पे भी बताया था एनर्जी ऑरेकल से कि आपके पर्सन ना काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव रहने की कोशिश कर रहे हैं। डेथ, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए। Ace of wands, number one यानी कि जनवरी मंथ आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है। अप्रैल मंथ नंबर फोर आपसे रिलेट कर सकता है। किंग ऑफ पेंटिकल्स, गाइड कीजिए यूनिवर्स और एक कार्ड और दीजिए बताइए।
<laughs> गिल्ट और ये नाइन ऑफ सोर्ड्स की सेम ही एनर्जीज होती है गाइस, आप समझ गए होंगे। Strength, bottom of the deck two of cups and the hermit. Number nine यानी कि सितंबर मंथ आपसे रिलेट कर सकता है किसी ना किसी तरह से। देखिए गाइस ओवर, देखिए गाइस ये नाइन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड इस बात को तो क्लियर कर देता है कि आपके पर्सन ना इस वक्त में काफ़ी ज़्यादा थक गए हैं, काफ़ी ज़्यादा ये परेशान हैं, ठीक है। ये बेसिकली ना जो इन्हें गिल्ट हो रहा है, जो इन्हें अपराध मतलब अपने आप को अपराधी महसूस कर रहे हैं ना, वो गिल्ट इन्हें सोने नहीं दे रहा है। इस चीज़ की यहाँ पे पूरी तरह से क्लियरिटी है। इस वक्त ना इनकी ये हालत हो रही है कि इन्हें सिर्फ और सिर्फ बुरे ख्वाब आ रहे हैं, बुरी सोच आ रही है। इन्हें ऐसा लग रहा है कि ये आपको खो चुके हैं, ये आपको खो देंगे, ये चीज़ें इन्हें सोने नहीं दे रही हैं। यानी कि इन्हें कभी तो ये लगता है कि इन्होंने ऑलरेडी खो दिया आपको, इस बात से ये परेशान हो जाते हैं। और कभी इन्हें लगता है कि खो देंगे, बहुत जल्दी आपको खो देंगे, अगर ऐसे ही चीज़ें चलती रहीं तो ये फाइनली अकेले रह जाएंगे। इन्हें ऐसी चीज़ें महसूस होती हैं और इस वजह से ना, इस डर की वजह से रातों को सो नहीं पाते हैं। और इन्हें खुद ही ये चीज़ों का लगता है कि इन सब का ज़िम्मेदार जो है मैं ही हूँ, इसी वजह से अपने आप को अपराधी महसूस कर रहे हैं, गिल्ट महसूस कर रहे हैं ये अपने आप को, ठीक है। पास्ट में आपको लेकर बहुत ज़्यादा पॉजिटिव थे और पास्ट में शायद आप लोगों के बीच में कोई बात ऐसी हुई है कि आप दोनों या ये आपके जो पार्टनर है ना वो हील करने की कोशिश भी कर रहे हैं अपने आप को, ठीक है। पास्ट की बातों को इन्होंने काफ़ी वक्त तक सीने से लगाए रखा with this the four of pentacle card and the hermit card. इन्होंने ना बेसिकली आपको नो कॉन्टेक्ट जोन में डाल रखा है। हो सकता है काफ़ी लोगों को तो ब्लॉक भी कर रखा हो यहाँ पे, और उसका कारण था कि आप लोगों के बीच में कोई ऐसी बात हुई थी जो इन्होंने सीने से लगा रखी थी, चाहे मिसअंडरस्टैंडिंग हुई हो, चाहे ट्रस्ट इश्यूज हुआ हो, चाहे कोई थर्ड पार्टी क्यों ना हो, कि ये दोनों नाव पे पैर रखकर चलना चाह रहे थे। कुछ भी हो सकता है यहाँ पे, सबकी अलग-अलग सिचुएशन है। लेकिन अब ना इन्हें उन्हीं चीज़ों का कि आपसे ना बात करने या दो नाव पे एक साथ पाँव रखने या आप पर विश्वास ना करने का ना, इन सब चीज़ों का पछतावा हो रहा है। इन सब चीज़ों का इन्हें ना ऐसा लग रहा है मैंने कर क्यों दिया, अपने आप से ही क्यों कर दिया, अपने आप से ही अपनी दुनिया को ब्लैक एंड वाइट क्यों कर दिया। ये चीज़ें इन्हें सोने नहीं दे रही है रात भर। इन चीज़ों का ये बहुत ज़्यादा बर्डन ले रहे हैं, इन्हें ये नहीं समझ में आ रहा है मैं चीज़ें कैसे सही करूं। इसीलिए ना अपने आप को कोशिश बहुत कर रहे हैं पॉजिटिव रखने की, एक होप बनाने की। With this the magician card and the star card, ये दोनों कार्ड बताते हैं कि आपके पर्सन बहुत ज़्यादा होप बना रहे हैं आप दोनों के बीच में जो भी रिश्ता है ना उसके ठीक होने की, उसमें एक पॉजिटिव चेंज आने की।
बहुत ज़्यादा होप बनाए बैठे हैं कि ये जो मेरा ब्लैक एंड वाइट लाइफ चल रही है, ये जो नेगेटिव थॉट्स चल रहे हैं, इसका डेथ हो जाएगा और फाइनली इसमें एक ट्रांसफॉर्म आएगा, एक चेंज आएगा। ये बहुत ज़्यादा ऐसा सोचने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, जो कि अच्छा भी है। बेसिकली अपने आप को हील कर रहे हैं, पॉजिटिव रहेंगे तभी ये हील हो पाएंगे, तभी ये कुछ दिमाग से सोच पाएंगे, जो ये कोशिश में भी मुझे लगे हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। आपके पर्सन ना बेसिकली गाइस बहुत ज़्यादा पैशनेट तो हो रहे हैं आपके प्रति with this the ace of wands card. Definitely ये आपके तरफ एक ऑफ़र लेकर आना चाहते हैं, हिम्मत भी जुटा रहे हैं, क्योंकि अपने आप को इस नेगेटिव थॉट से, इस डिप्रेशन से निकालना इनके लिए काफ़ी हिम्मत वाला काम हो रहा है, क्योंकि कोई अपने आप को इस डिप्रेशन से निकाले तो वो बहुत हिम्मत का काम होता है, बहुत करेज का काम होता है, और वो यही करने की कोशिश कर रहे हैं। आपकी तरफ बढ़ने के लिए एक नई लाइफ अपने आप से क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तभी ये इस थॉट से निकलने की काफ़ी ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, अपने आप में एक ट्रांसफॉर्म लेकर आना चाहते हैं। आपके पार्टनर ना वापस से आपके साथ इस फैमिली में आना चाहते हैं, चाहे आपका सपना हो, चाहे आप ऑलरेडी फैमिली हो, ये वापस से इसी में आना चाहते हैं। देखिए यहाँ पे भी द मैजिशियन को क्लैरिफाई किया था वी आर द वर्ल्ड ने, और यहाँ पे भी ये सेम ही कार्ड्स आए हैं the magician and the ten of cups, जो दोनों बताते हैं कि ये ना अपनी इस फैमिली के लिए, इस कमिटमेंट के लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हो रहे हैं। ये ना बेसिकली गाइस अपने आप को पॉजिटिव रखने के लिए कैरियर ओरिएंटेड भी हो रहे हैं, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। ये ना बेसिकली इनका काम पे फोकस करने का मोटिव ये नहीं है कि ये पैसा कमाना चाहते हैं। इस वक्त में इनका काम पे फोकस करने का मेन मोटिव है कि ये इस नेगेटिव थॉट से निकल जाएं, इस डिप्रेशन से निकल जाएं, इस अपराधी वाली एनर्जी से ये निकल जाएं। इसीलिए ये अपना फोकस ना कैरियर पर ज़्यादा चला रहे हैं। हो सकता है इस बीच में इनका कोई प्रमोशन हुआ हो, इनके पास कोई न्यू ऑफ़र आया हो, उसमें ये काफ़ी ज़्यादा बिजी हों, कोई न्यू स्किल सीख रहे हों, यानी कि ओवरऑल ना हार्ड वर्क कर रहे हैं यहाँ पे with this the page of pentacle card. ये ना अपने थॉट्स को बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं, इमोशंस को और अपनी जो फाइनेंशियली जो सोचते हैं ना उन चीज़ों को बैलेंस करने की बहुत ज़्यादा कोशिश, कोशिश कर रहे हैं। इसी वजह से ये एक किंग की फॉर्म में आ गए हैं, एज एन मैच्योर होते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये चीज़ें दिख रही हैं, कैसे अप-, अपने थॉट्स को बैलेंस करा जाता है, कैसे पॉजिटिव रहा जाता है, उन चीज़ों पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। आप में से काफ़ी लोग ट्विन फ्लेम या सोलमेट कनेक्शन में हो with this two of cups card. अगर आप लोग हो भी नहीं ट्विन फ्लेम या सोलमेट कनेक्शन में, लेकिन आपका जो प्यार था वो ट्रू लव था। ये उसी ट्रू लव को ना मिस करते हुए दिखाई दे रहे हैं। उसी ट्रू लव को ना जब ये मिस करते हैं तो ये रातों को परेशान भी होते हैं, ये चीज़ें इन्हें सोने भी नहीं देती हैं और ये इसी ट्रू लव के लिए ना अब कुछ कर गुजरना चाहते हैं, ये चीज़ें दिखाई दे रही हैं, ठीक है। ओवरऑल मैं बोलूँ तो आपके पर्सन ना आपके लिए एक रीयूनियन का ऑफर लाने के लिए मेहनत कर रहे हैं, अपने आप को हील कर रहे हैं, पॉजिटिव रख रहे हैं, अपने आप को गिल्ट से निकालने की कोशिश कर रहे हैं, वेट कर रहे हैं, होप बनाए बैठे हैं आप लोगों के बीच में जो भी रिश्ता है, और ये सब चीज़ें बहुत एफर्टली कर रहे हैं, बहुत मेहनत से स्ट्रेंथ लगा के कर रहे हैं, ये चीज़ें दिख रही हैं। ओवरऑल अगर गाइज मैं आपसे बोलूँ ना तो आपके पर्सन की लाइफ में ना इस टाइम पे बहुत स्ट्रगल चल रहा है with this the ten of wands card. Wait चल रहा है आपका, इनकी, इनका जो सपना है ना आपको लेकर उसका, उसके अलग इनका जो कैरियर है उसको लेकर, यानी कि ओवरऑल UNKI LIFE में समय पे इंतज़ार चल रहा है इस स्ट्रगल के ख़त्म होने का, ठीक है। मूनोलॉजी से देखते हैं आप लोगों की लाइफ में क्या लिखा है डेस्टिनी में। गाइड कीजिए। A new start is coming. आपकी डेस्टिनी में लिखा है एक नई स्टार्टिंग, एक न्यू बिगनिंग, एक न्यू जर्नी, ठीक है। यानी कि आप लोगों की लाइफ में लिखा है reunion with this the new moon card, ठीक है। और बताइए बस एक कार्ड और दीजिए, क्या लिखा है मेरे व्यूअर्स की लाइफ में। Wow, a personal issue reaches resolutions, full moon in Cancer. आपकी लाइफ में लिखा है ये जो भी आप लोगों के बीच में इश्यूज चल रहे हैं ना इस वक्त में, फाइनली ये पहुंचने वाला है एक सॉल्यूशंस की तरफ, ठीक है। जो आपके पर्सन कोशिश भी कर रहे हैं, इनका एक्शन भी आज हमें दिखाई दिया, ये बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं और जो आप लोगों के बीच में इश्यूज चल रहे हैं ना उसको सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। गाइड कीजिए ना बस बताइए एंजल्स आपसे क्या कहना चाहती हैं आप लोगों के बीच में जो भी रिश्ता है उसके विषय में गाइड कीजिए। रिकंसिडर, आपसे बोला जा रहा है आपको बस सिचुएशन को रिकंसिडर करना है, चीज़ों को आपको भी सही करने के लिए पॉजिटिव रहना है, ऐसा आपसे बोला जा रहा है। <laughs> रिकवरी, देखिए गाइस बेसिकली ना आपके पर्सन भी हील होने की कोशिश कर रहे हैं, आप भी कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा हील हो चुके होंगे और अगर आप नहीं हुए हो तो आप भी अपने आप को रिकवर करो, चाहे हेल्थ वाइज करो चाहे हार्ट वाइज करो, लेकिन आपको रिकवर होने के लिए बोला जा रहा है क्योंकि ओवरऑल अब आपका रिश्ता भी जो है वो रिकवर होने वाला है, ऐसा बोला जा रहा है।
रिकंसिडर, रिजोल्यूशंस एंड रिकवरी, तीनों यही बताता है कि आप लोग ना अब रीयूनियन की तरफ बढ़ रहे हो। डेस्टिनी आपको वापस से रीयूनियन की तरफ बढ़ा रही है, ऐसा आपसे बोला जा रहा है। एक कार्ड और देखते हैं। वाओ, सक्सेस। आप लोगों की डेस्टिनी में लिखा है सफलता। आप लोगों को यहाँ पे सक्सेस मिलेगी। बस आपको थोड़ा सा रिकंसिडर करना है, अपने आप को हील करना है, अपने पर्सन को हीलिंग वाइब्रेशंस भेजनी है, क्योंकि ये भी कोशिश कर रहे हैं ना अब इस दर्द से निकलने की, अपने आप को हील करने की, रिश्ते को सही करने की। और मूनोलॉजी ने भी आपको बता दिया कि आपका एक न्यू स्टार्टिंग, एक न्यू जर्नी, एक न्यू बिगनिंग बहुत जल्द स्टार्ट होने वाली है। तो आपको बेसिकली इन्हीं पे फोकस करने के लिए यहाँ पे बोला जा रहा है, ठीक है। चलिए मेजर अरकाना से और देख लेते हैं। बस गाइड कीजिए यूनिवर्स बताइए, मेजर अरकाना क्या कहना चाहते हैं, गाइड कीजिए यूनिवर्स बताइए। चैरियट। देखिए गाइस, अगर आप लोग काफ़ी लंबे समय से नो कांटेक्ट में हो, काफ़ी लंबे समय से स्टक हो, जो आपके पर्सन भी फील कर रहे हैं, तो वहाँ पे वो स्टक एनर्जीज अब ख़त्म होने वाली है, ऐसा यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है, ठीक है। जो भी रुकी हुई चीज़ें हैं ना, वो अब स्पीड पकड़ेंगी। कुछ ना कुछ आप लोगों के रिश्ते में ना मूवमेंट होगा, कुछ ना कुछ आपको खुद फील होगा कि अब मेरा जो रिश्ता है ना वो स्पीड पकड़ रहा है, जिसमें अभी तक कुछ हो ही नहीं रहा था, वो चीज़ें अब मूवमेंट पकड़ रहा है, वो आप फील करोगे, ऐसा आपसे बोला जा रहा है। गाइड कीजिए ना बस बताइए। द लवर्स, बहुत ब्यूटीफुल रीडिंग आई है गाइस। देखो द लवर्स का कार्ड आया है, मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। काफ़ी लोग ट्विन फ्लेम या सोलमेट कनेक्शन में हो, काफ़ी लोगों का यहाँ पे जो रिश्ता है वो वापस से एक न्यू स्टार्ट पकड़ता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है, ठीक है। ऊपर से आप लोगों का प्यार जो है एक दूसरे के प्रति सच्चा है। इस समय पे आपके पर्सन को भी फील हो रहा है इंट्यूशनली कि हाँ, उन्होंने कहीं ना कहीं कुछ गलत करा है जिसे वो सही करने के लिए बढ़ रहे हैं। ये चीज़ें दिखाई दे रही हैं और काफ़ी ज़्यादा चीज़ें सही होते हुए मुझे दिखाई दे रही हैं। चलिए आपके पर्सन के मैसेजेस और देख लेते हैं। गाइड कीजिए बस बताइए। I am angry with you but I still love you. देखिए मैंने आपको बोला था कि कोई ट्रस्ट इशू, कोई मिसअंडरस्टैंडिंग या कोई थर्ड पार्टी इशू था आप लोगों के बीच में, चाहे आपकी साइड से हो या उनकी साइड से, डजेंट मैटर। तो वो आपसे बोल रहे हैं, वो आपसे गुस्सा तो हैं लेकिन वो आपसे प्यार भी बेहद करते हैं। भाई ट्रू लव का कार्ड आ गया, उसके बाद तो यही बोला जा सकता है कि वो आपसे बेहद प्यार करते हैं।
All the songs remind me of you, वो आपसे बोल रहे हैं हर एक गाना जो हो सकता है आपका कोई पर्सनल सॉन्ग हो जो आप अक्सर एक साथ गुनगुनाया करते हो, तो वो सॉन्ग इन्हें याद आता है, आपकी याद दिलाता है। Never give my place to anyone else. Definitely काफ़ी लोगों के बीच में ट्रस्ट इश्यूज़ है, तभी ये रातों को सो नहीं पा रहे हैं, इन्हें काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव थॉट्स हो रहे हैं। तो ये आपसे बोल रहे हैं कि आ, मेरा जो प्लेस है ना, मेरा जो जगह है वो किसी और को मत देना। तो ये आपसे ऐसा बोल रहे हैं क्योंकि ये अब आपके प्रति पॉजिटिव हो रहे हैं, आपकी तरफ बढ़ने के लिए हिम्मत जुटा रहे हैं, आपकी तरफ एक मेजर ट्रांसफॉर्म लेकर आना चाह रहे हैं, होप बना रहे हैं। और चैरियट का कार्ड है, काफ़ी जल्दी इनकी तरफ से कोई मूवमेंट भी मुझे दिखाई दे रहा है। मूनोलॉजी ने डेस्टिनी में बता दिया कि आप लोगों में से काफ़ी लोगों की न्यू जर्नी, न्यू स्टार्टिंग इस रिलेशनशिप को लेकर होने वाली है। तो काफ़ी ओवरऑल पॉजिटिव रीडिंग आई है गाइस। आई होप आपको आज की मेरी ये रीडिंग पसंद आई हो, आपसे रेजोनेट करी हो। अगर आपको मेरी ये रीडिंग पसंद आती है, आपसे रेजोनेट करती है, तो प्लीज़ मुझे बताइएगा और मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब बिल्कुल कीजिएगा, ताकि इसी तरह से और अच्छी अच्छी रीडिंग्स और अच्छे अच्छे टॉपिक्स मैं आपके लिए लेकर आ सकूं और हम लोगों का साथ, हम लोगों का प्यार यूं ही बना रहे। आज के लिए बस इतना ही। Okay, tata, bye bye.